फाइनेंशियल प्लान डिस्कस करते हैं आपके फाइनेंशियल प्लान के बारे में। तो फाइनेंस को मैनेज जब भी आप करना स्टार्ट करोगे तो जो सबसे पहला चीज़ आपको करना है वाई मतलब आपको अपना मनी मैनेजमेंट या फाइनेंस मैनेजमेंट या अपनी वेल्थ क्रिएट करना क्यों स्टार्ट करना है? तो जब तक आपके पास एक स्ट्रांग वाई नहीं होगा, तब तक आप आगे इसको अपने वेल्थ क्रिएशन को आगे लॉन्ग टर्म तक कंटिन्यू नहीं कर सकते हो। एक स्ट्रांग वाई से क्या होगा कि जब कुछ टाइम के बाद आप डिमोटिवेट फील करोगे और जब अपने आप वाई को याद करोगे तो ये वाई आपको मोटिवेशन देगा कि कैसे आप अपने वेल्थ क्रिएशन को कंटिन्यू रख सकते हो। सबसे पहले आप अपने आप को सवाल करिए कि आपको वेल्दी क्यों बनना है। अगर आपको वेल्दी बनना है कि आपको आगे जाके आपके पास जो पैसे हो आप उसको अपने हिसाब से यूज़ कर सको, आप किसी दूसरे के कंट्रोल में न रहो, या आपको अपने बच्चों के एजुकेशन के लिए पैसे यूज़ करने हैं, या आपको अपने पेरेंट को पैसे पे देने हैं, या आपको अपनी लाइफ, मैरिज लाइफ या अपनी फैमिली को सपोर्ट करना है, जाके जो भी आपके प्लान्स है कि स्ट्रांग वाई आपको चाहिए। तो जैसे ही आपने अपने के स्ट्रांग वाई को लिया, नाउ आप रेडी हैं, आपने पहला स्टेप अपना बना लिया है कि आप रेडी हैं अपने फाइनेंस को मैनेज करने के लिए। नेक्स्ट थिंग आता है सेविंग एंड इन्वेस्टिंग। तो सेविंग कैसे करें? सेविंग के लिए सबसे पहला जो रूल सब लोग बोलते हैं वो क्या है? बजटिंग। तो यदि आप देखेंगे अभी तक हमने कुछ भी सेव नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि हमारे पास कोई ट्रैकिंग नहीं था। मतलब हमारे पैसे कहाँ आ रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, हमने आज तक कभी ट्रैक ही नहीं किया। तो बजटिंग से हमें ये पता चलता है कि लीकेज कहाँ है, कहाँ हमारे पैसे लीक होके जा रहे हैं। तो बजटिंग के लिए आप क्या करिए कि इस मंथ में आपने कहाँ कहाँ पैसे खर्च किए हैं। अगर आपने एक रुपये भी खर्च किए हैं तो उसको लिखिए और दो महीने का एक बजट बनाइए। मतलब दो महीने तक आपके पैसे कितने पैसे आए और कहाँ कहाँ जा रहे हैं। तो इससे एक आपको हाई लेवल आइडिया लग जाएगा कि आपकी इनकम का जो मोस्ट ऑफ द पार्ट है वो कहाँ पे जा रहा है। और यदि आपका जितना इनकम है उससे ज़्यादा आप एक्सपेंस कर रहे हो तो आप कभी भी वेल्दी नहीं बन सकते हो। तो आपको देखना पड़ेगा आपकी एक्सपेंसेस क्यों बढ़ रही हैं। आप डेली फास्ट फूड खाने में ज़्यादा पैसे यूज कर रहे हो, या डेली ट्रैवलिंग में यूज़ कर रहे हो, या आपकी स्मोकिंग की हैबिट है, ड्रिंकिंग की हैबिट है, या सिंपली आप कोई लग्जरी आइटम दिखा उसको बाय कर ले रहे हो। तो इन सबसे क्या हो रहा है राइट, जो इनकम है धीरे धीरे लीक होके दूसरों के पास जा रही है। मतलब आप अर्निंग तो कर रहे हो बट अपने लिए नहीं कर रहे हो, दूसरों के लिए अर्निंग कर रहे हो। तो सबसे पहले आप करिए कि एक्सपेंस को कम से कम करिए। आपको देखना पड़ेगा क्या आपकी नीड है, क्या आपकी वांट है। आप अपने पैसे नीड पे डाल रहे हो, नीड पे खर्च कर रहे हो या वांट पे खर्च कर रहे हो।
यदि आप वांट पे ज़्यादा फोकस कर रहे हो मतलब आपके पूरे पैसे बस वांट पे जा रहे हैं तो धीरे धीरे आप कभी भी वेल्दी नहीं बन पाओगे। आपको अपनी इनकम बढ़ाने के साथ साथ अपने एक्सपेंस को भी मैनेज करना सीखना पड़ेगा। क्योंकि आप सपोज़ करिए बाल्टी है, आप उस बाल्टी में पानी भरते जा रहे हो, बट लीकेज बहुत ज़्यादा है, बाल्टी में बहुत जगह छेद है तो छेद से आप कितने भी पानी भरते जाओ धीरे धीरे वो लीकेज के थ्रू, वो छेद के थ्रू सारा का सारा पानी जो है निकल जाएगा। तो सेम चीज़ हमारे मनी के साथ होता है। हमारी इनकम तो बहुत अच्छी है, लेकिन ये जो लीकेज है धीरे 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 हमारी इनकम को खाते जा रहे हैं तो इसकी वजह से हम जो हमारी कंडीशन पाँच साल पहले थी, हम आज भी उसी कंडीशन में है। मतलब हमारे एसेट्स बहुत ज़्यादा नहीं है, लाइबिलिटीज बहुत ज़्यादा है। तो नाउ हमें फोकस करना है कि अब हमने बजटिंग के थ्रू देख लिया कि हमारे पैसे कहाँ पे जा रहे हैं, कैसे आ रहे हैं। तो अब हम अपने एक्सपेंस को मैनेज करके जो पैसे बच रहे हैं इसको आपको इन्वेस्टिंग में ज़्यादा फोकस करना है। और मोस्ट ऑफ द थिंग्स क्या होता है कि एडवर्टीजमेंट, क्रेडिट कार्ड, तो आजकल जो क्रेडिट कार्ड का यूज़ जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। तो उसकी वजह से क्या हो रहा है कि हमारी एक्सपेंस की हैबिट बहुत ज़्यादा हो गई है। प्लस हम एडवर्टीजमेंट देखते हैं तो एडवर्टीजमेंट से क्या होता है कि जो चीज़ हम खरीदना नहीं भी चाहते हैं फिर भी उसको खरीदते रहते हैं बिकॉज ऑफ एडवर्टीजमेंट. तो ये सब चीज़ें से क्या होता है कि हमारे पास पैसा टिकता नहीं है। तो सबसे पहले आप एक रूल बना लो कि आपको पैसे को अपने पास टिकाना सीखना है। पैसा टिकना चाहिए। वो पैसा किस काम का कि आपके हाथ से आते ही महीने के एंड होते होते धीरे धीरे निकल जाता है। तो ये वही बात हो गई कि आपके हाथ में लीकेज है, पैसा आया लीक के थ्रू चला गया। तो सबसे पहला फोकस, सबसे पहला काम हमें क्या करना है कि इन्वेस्टिंग आज ही से स्टार्ट करनी है। तो कुछ लोग ये सोचते हैं कि बहुत ज़्यादा हम बहुत आगे आ चुके हैं, अब से सेविंग इन्वेस्टिंग करने का कोई फ़ायदा नहीं। तो एक चीज़ आप ये हमेशा याद रखिए कि सेविंग और इन्वेस्टिंग स्टार्ट करने का ये नहीं कि पर्टिकुलर एज होता है। तो जब भी आप चाहें, जिस एज से चाहें स्टार्ट कर सकते हैं। तो जितना जल्दी आप स्टार्ट करेंगे उतनी ज़्यादा आप कंपाउंडिंग का यूज़ कर सकते हो। तो सपोज आपके क्या हुआ, आपने जॉब करना स्टार्ट किया, बट जॉब करने के स्टार्टिंग के साथ साथ ही आपके पास एजुकेशन लोन है, आपके पास क्रेडिट कार्ड का लोन है, तो इस केस में क्या होगा कि आप पैसे इन्वेस्ट नहीं कर पाओगे। आपके जो पैसे हैं वो डेट को पे करने में जाएँगे। तो आपका जो पहला फोकस होना चाहिए डेट फ्री। कोई भी इन्वेस्टिंग सेविंग स्टार्टिंग करने के पहले आपको अपने आप को सबसे पहले एक डेट फ्री बनाना है। क्रेडिट कार्ड का यूज़ करना बंद कर दीजिए। कोई भी एजुकेशन लोन हो तो उसको जल्दी से जल्दी पे करिए, और भी कोई डेट है तो सबको धीरे धीरे पे करते रहिए। जब आप डेट फ्री हो जाएँगे तो आप जितनी कम कर रहे हो पूरा आपका है। आप नाउ आप अपना सेविंग और इन्वेस्टिंग स्टार्ट कर सकते हैं। इमरजेंसी फंड रखिए, उसके बाद सेविंग और इन्वेस्टिंग स्टार्ट करते रहिए। एक चीज़ ये याद रखना है कि आप जो एक रुपये आज सेव कर रहे हो वो आगे जाके दस रुपए भी हो सकते हैं, सौ रुपए भी हो सकते हैं, हज़ार रुपए भी हो सकते हैं। कंपाउंडिंग का यूज़ करते हुए, कंपाउंडिंग का यूज़ करते रहिए। कंपाउंडिंग दोनों पे काम करती है। यदि आपके पास डेट है तो कंपाउंडिंग की वजह से वो डेट की वैल्यू धीरे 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 बढ़ती रहती है। आपने इन्वेस्टिंग में इस कंपाउंडिंग को लगा दिया तो इससे क्या होगा, धीरे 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 आपकी मनी ग्रो होती रहेगी। तो हमने क्या सीखा कि सबसे पहला काम वाई, आपको वेल्दी क्यों बनना है। उसके बाद बजटिंग बनाइए ताकि आपको पता चले कि लीकेज कहाँ पे हो रहा है, और लीकेज को फिक्स करने के बाद आप सेविंग और इन्वेस्टिंग स्टार्ट कर दीजिए। धीरे धीरे जितना भी आपके पास पैसा अभी बच रहा है उसको सेव इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दीजिए। पीस मिलेगा, फाइनेंशियल पीस मिलेगा। आप फ्री फ्री करोगे कि आप एक फ्रीडम वाली लाइफ एंजॉय कर रहे हो।